Hi everyone, welcome back. My name is Galaxy Parmar और आज है हमारा lecture number two of chapter number four financial planning. तो चलो हम लोग फटाफट देखते हैं कि लेक्चर नंबर वन में हमने क्या क्या किया था, थोड़ा सा रिवाइज करना तो बनता है। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले हमने देखा था जीएसटी, ठीक है, जीएसटी के बारे में सब कुछ स्टडी किया था हमने। तो जीएसटी जो है उसका फुल फॉर्म क्या है, that is goods and service tax. ये जो टैक्स है वो गुड्स और सर्विसेज पे लिया जाता है, ठीक है। पहले क्या होता था कि अलग-अलग गुड्स और अलग-अलग सर्विसेज पे अलग-अलग टैक्सेस लिए जाते थे, लेकिन अभी ये जो सारे टैक्सेस है वो जीएसटी के अंडर आ चुके हैं, ठीक है। तो इसलिए हमारा जो भारत देश है वो वन नेशन वन टैक्स और वन मार्केट हो चुका है। उसके बाद हमने क्या-क्या देखा था, चलो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे देखो, अभी जो मैं आपको बताने वाली हूँ ना वो सारे एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो सबसे पहले जैसे कि हमने ऑलरेडी देख लिया है कि जीएसटी का फुल फॉर्म है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, याद रखना इसको। उसके बाद यहाँ पे देखो, जीएसटी जो है वो एक इनडायरेक्ट टैक्स है। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है वो मैंने लेक्चर नंबर वन में बताया है, ठीक है। तो जीएसटी एक इनडायरेक्ट टैक्स है, तो ये एमसीक्यू में आ सकता है। उसके बाद हमने क्या देखा था, देखो कि जीएसटी जो है वो इंडिया में फर्स्ट जुलाई 2017 से लागू हुआ था। तो इसको भी ये डेट को याद कर लेना कि जीएसटी जो है वो इंडिया में कब से स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो फर्स्ट जुलाई 2017 याद रखना, ठीक है। तो ये सब हमने देखा था लास्ट लेक्चर में और हमने बहुत कुछ देखा था। चलो मैं धीरे धीरे बताती हूँ। तो यहाँ पे देखो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो अभी आपको याद रखना है वो क्या याद रखना है कि जो हमारा जीएसटी है ना उसके दो कंपोनेंट है, that is SGST and CGST. तो एसजीएसटी का फुल फॉर्म है states goods and service tax, ये जो टैक्स है वो स्टेट गवर्नमेंट को जाता है, एंड सीजीएसटी का फुल फॉर्म है central goods and service tax, okay, और ये जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट को। जैसे कि आप नाम से ही देख सकते हो कि यहाँ पे क्या है, एस है, तो एस स्टैंड फॉर स्टेट, और यहाँ पे क्या है हमारा सी है, तो यहाँ पे सी स्टैंड फॉर सेंट्रल, ठीक है। तो जीएसटी के दो कंपोनेंट है, that is SGST and CGST. SGST जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को जाता है, यानी कि ये जो टैक्स है वो स्टेट गवर्नमेंट को जाता है, और जो सीजीएसटी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है। और हमेशा याद रखना कि जो एसजीएसटी है और जो सीजीएसटी है ये हमेशा क्या होंगे, इक्वल होंगे। अभी आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा होगा तो टेंशन मत लो, क्योंकि इसके बारे में हम लोग और डेप्थ में आज देखने वाले हैं, ठीक है। अभी जो मैं बोल रही हूँ ना बस उसको दिमाग में उतारो, क्योंकि कुछ ना कुछ तो जा रहा है ना हमारे दिमाग में, तो बस उसको दिमाग में लेते रहो, ठीक है। चलो अभी आगे मैंने आपको ये थोड़ा सा बिल के बारे में बताया था, ठीक है। आज हम लोग वो बिल के बारे में ही स्टडी करेंगे, तो मैं आज आपको पूरा डेप्थ में बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे देखो, और हमने लास्ट लेक्चर में क्या देखा था जो सबसे इंपॉर्टेंट है, that is GSTIN. GSTIN क्या है, इसका फुल फॉर्म है goods and service tax identification number, okay. ये जो नंबर है वो किससे बना हुआ है, that is made up of 15 alpha numerical, यानी कि इसमें क्या होगा, ये जो जीएसटी आईएन होता है इसमें क्या होते हैं, न्यूमेरिकल्स भी होते हैं यानी कि नंबर्स भी होते हैं और अल्फाबेट्स भी होते हैं। तो ये जो नंबर है वो कैसे बनता है, ये हर एक जो यहाँ पे नंबर्स लिखा है, जो अल्फाबेट्स लिखा है, उनका क्या क्या मतलब कि वो क्या क्या डिनोट करते हैं, वो मैंने सब लास्ट लेक्चर में बताया था। तो जीएसटी आईएन का फुल फॉर्म याद रखना, ये जो जीएसटी आईएन है वो किसको मिलता है और ये क्या, इसका क्या यूज है, वो सब मैंने लेक्चर नंबर वन में बताया था। तो मैं अभी एक शॉर्ट में बता देती हूँ। तो अभी मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि ये जो जीएसटी आईएन है इसका क्या यूज है। तो यहाँ पे देखो, जो भी बिजनेसमैन के पास जीएसटी आईएन होता है तो वो क्या करते हैं, इस नंबर के थ्रू जो है वो जीएसटी गवर्नमेंट को देते हैं, ठीक है। ये याद रखना, इसका फुल फॉर्म याद रखना एंड ये कितने अल्फा न्यूमेरिकल से बना हुआ है वो याद रखना, ये सब याद रखना आप लोग, ठीक है। ओके, चलो तो आ जाते हैं आज के लेक्चर में। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो Tax Invoice के ऊपर पूरा होगा। Tax Invoice मतलब क्या, बिल, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बिल के ऊपर होने वाला है। जैसे कि मैं थोड़ा सा समझाती हूँ आपको, जैसे कि आपको खुद को पता चल गया है अभी कि जीएसटी का फुल फॉर्म है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ठीक है। गुड्स मतलब क्या, गुड्स मतलब सामान, ठीक है। अब जैसे कि कौन से सामान यार, कोई भी सामान ले लो, वॉशिंग मशीन ले लो, लैपटॉप ले लो, कपड़े ले लो, कुछ भी ले लो, जैसे कि पेड़े ले लो, आइसक्रीम ले लो, ये सब क्या है, गुड्स ही तो है। तो जब हम गुड्स खरीदने जाएंगे तो तो क्या लगेगा, जीएसटी लगेगा, यानी कि टैक्स लगेगा। तो जब हम गुड्स खरीदने जाएंगे तो हमको एक बिल मिलेगा, है ना। तो वो जो बिल है ना उसी को बोलते हैं Tax Invoice. तो ये बिल के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि इस बिल के अंदर क्या-क्या लिखा हुआ होता है, ये बिल कैसे जनरेट होता है, तो वो सब हम देखने वाले हैं कि जीएसटी के जो दो कंपोनेंट है जो मैंने आपको बताए हैं वो सब हम देखेंगे कि वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं, वो सब हम देखने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे ये जो बिल है वो क्या है, गुड्स का बिल है, यानी कि जो भी हम गुड्स खरीदने जा रहे हैं उसका क्या मिलेगा, हमको बिल मिलेगा। तो this is the Tax Invoice. देखो यहाँ पे पढ़ो क्या दिया है, Tax Invoice of goods purchase, यानी कि हम कुछ गुड्स खरीदने गए हैं उसका यहाँ पे बिल जनरेट हुआ है, तो ये बिल हम लोग अभी स्टडी करेंगे। वैसे ही हम दूसरा बिल भी देखेंगे। दूसरा बिल कौन सा होगा, सर्विसेज का। जैसे कि मान लो हम लोग कोई एक होटल में गए खाना खाने के लिए, तो वहां पे हमको क्या मिलती है, सर्विस मिलती है, हमको सर्विस ऑफर होती है। तो वहां पे जब हम होटल में जा रहे हैं, कुछ खाना वाना खा रहे हैं, तो हमको सर्विस मिली, बरोबर। तो वहां पे भी क्या होगा, एक बिल जनरेट होगा। तो ये जो बिल है वो ये वाला ही है, that is यहाँ पे देखो क्या लिखा है, Tax Invoice of Services provided, हमको सर्विसेज प्रोवाइड की गई है, तो उसका भी एक बिल होगा, तो वो है ये वाला बिल। तो इस बिल के बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। क्या क्या होता है इस बिल में वो सब देखेंगे। तो जो गुड्स का बिल होता है और जो सर्विसेज का बिल होता है उसमें क्या डिफरेंस वगैरह होगा वो हम देखने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद आगे हम क्या देखेंगे कि जैसे कि आपका मतलब यही क्वेश्चन होगा कि मतलब कि ये जीएसटी वगैरह क्या है, अभी तक आपको इतना क्लियर नहीं होगा, तो आप टेंशन मत लो। यहाँ पे है ना गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो गुड्स एंड सर्विसेज है ना उनको क्या किया गया है, अलग-अलग टाइप्स में डिवाइड किया गया है कि कौन से गुड्स पे कितना परसेंटेज ऑफ जीएसटी लगेगा, वो पूरा हमारे पास एक चार्ट है, तो इसको भी हम देखने वाले हैं लास्ट में, ठीक है। इसके बाद हमारा हो जाएगा लेक्चर, तो बने रहना, इंटरेस्टिंग लेक्चर है, ऐसा भाग मत जाना क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट जरूर करना, ठीक है। चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं Tax Invoice of good purchase. तो यहाँ पे देखो ये बिल है, और बिल इतना अच्छा भी नहीं होता है, ये तो क्या है ना कि मतलब एक बुक में बनाया है। रियल बिल देखो ऐसा होता है, रियल बिल ऐसा होता है, ये देखो ये बिल है, नीचे देखो रियल बिल ऐसे होते हैं, ठीक है। वो उसके ऊपर भी मैं आऊंगी, बट ये बुक में जो बिल दिख रहा है ना, ये कुछ ज्यादा ही नीट एंड क्लीन है, उतना अच्छा बिल नहीं होता है, ओके। हाँ, किसी किसी का होता है, अगर बड़े बड़े हम लोग क्या करें, सपोज मानो फैंसी शोरूम वगैरह में जा रहे हैं, जैसे मैंने लैपटॉप खरीदा था ना, तब उसका बिल अच्छा था, लेकिन वो बिल नहीं मिल रहा है, नहीं तो मैं आपको बताती, ठीक है, तो वो अच्छा होता है। अब नॉर्मल शॉप में जाते तो ऐसे बिल्स होते हैं, ठीक है। चलो अभी हम देखते हैं इस बिल के बारे में। जैसे कि बिल के ऊपर क्या लिखा हुआ होगा, बिल के ऊपर जो दुकान है ना उसका एड्रेस लिखा हुआ होगा। देखो यहाँ पे लिखा है, मैं यहाँ पे सब बता रही हूँ आपको। यहाँ पे देखो ये जो बिल है उसके ऊपर पहले तो क्या होगा, जो दुकान है उसका एड्रेस लिखा हुआ होगा, जो दुकान वाला है यानी कि जो बिज-, जो मालिक है उसका, उसका क्या लिखा हुआ, मैं अभी रोल नंबर बोलने वाली थी, तो जो मालिक होगा उस दुकान का उसका फोन नंबर लिखा हुआ होगा, उसका ईमेल एड्रेस लिखा हुआ होगा, ठीक है। इतना समझ में आया क्या लिखा हुआ होगा? देखो जो बिल है उसके ऊपर दुकान का एड्रेस, जो हमारा दुकान वाला है उसका फोन नंबर एंड उसका ईमेल, ठीक है, ओके। अभी यहाँ पे देखो जीएसटी आईएन, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है। जीएसटी आईएन क्या फुल फॉर्म है, बोलो बोलो मेरे पीछे पीछे बोलो, goods and service tax identification number. ये जो नंबर है वो 15 अल्फा न्यूमेरिकल से बना हुआ है। तो यहाँ पे देखो जीएसटी आईएन जो है ना वो भी मेंशन होता है, अ, बिल के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे ये जीएसटी आईएन होगा। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, इनवॉइस नंबर। इनवॉइस नंबर मतलब इनवॉइस का मतलब लिख के ले लो, that is bill, okay. Invoice का मतलब बिल, तो यहाँ पे ये बिल नंबर है कि ये कौन सा बिल है ऐसा, तो ये बिल नंबर होगा। बिल नंबर कुछ भी हो सकता है। जीएसटी आईएन और बिल नंबर अलग अलग है, इसको कंबाइन मत करना। जीएसटी आईएन जो है इसके थ्रू क्या होता है, इसके थ्रू जीएसटी पे होता है गवर्नमेंट को। जो दुकान वाला है ना वो इस नंबर के थ्रू जीएसटी देता है गवर्नमेंट को। और ये तो नॉर्मल अपना बिल नंबर है यार, ओके, इसका तो कुछ लेना देना है नहीं, बिल नंबर है ये। और यहाँ पे क्या लिखा है, इनवॉइस डेट। इनवॉइस का मतलब अगेन जो मैंने बोला बिल, यानी कि बिल की डेट, यानी कि कौन से दिन को हम ये सामान खरीदने गए थे, किस दिन ये बिल बना, तो वो यहाँ पे बिल डेट होगा, यानी कि इनवॉइस डेट, ठीक है। क्लियर हो गया। तो ये सब लिखा हुआ होता है बिल पे। अभी मान लो कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे बहुत सारे आपको क्या दिख रहे हैं, कॉलम्स दिख रहे हैं। मतलब अभी हम सामान खरीदने गए यार, गुड्स खरीदने गए, तो क्या क्या गुड्स खरीदा, let's see. तो यहाँ पे देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे आपको बतानी थी, और वो क्या है, ये वाला, ये जो सेकंड कॉलम आप देख रहे हो that is H S N code. ये क्या होता है, तो सबसे पहले आपको मैं बताती हूँ एच एस एन कोड का जो फुल फॉर्म है दैट इज, यहाँ पे देखो मैंने येलो कलर में लिखा भी है, that is harmonise system of nomenclature. अभी ये क्या है, तो ये जो कोड है ना, ये इस कोड से सारे गुड्स को क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। यानी कि जो सारे जो गुड्स होते हैं ना उनको एक यूनिक कोड से क्या किया गया है, क्लासिफाइड किया गया है। जैसे कि यहाँ पे देखो, समझाती हूँ, अगर नहीं समझाना कोई बात नहीं, धीरे धीरे समझेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो पेड़े, पेड़े मतलब समझते हो ना, हाँ पेड़े, जो पेड़े होते हैं ना उनको एक कोड से, एक यूनिक कोड से डिवाइड किया, एक यूनिक कोड से क्या किया गया है, क्लासिफाई किया गया है। तो पेड़े का जो कोड होगा वो ये होगा, ठीक है। वैसे ही चॉकलेट, चॉकलेट जो है वो भी एक गुड है, तो चॉकलेट का जो कोड है वो ये वाला है, ठीक है। तो सारे जो गुड्स होते हैं ना उनको एक कोड से क्लासिफाई किया गया है, ओके। और वो कोड जो है उसको बोलते हैं HSN code, that is harmonise system of nomenclature. जैसे कि जितने भी आइसक्रीम हो गए उनको इस कोड से क्या करेंगे हम लोग, बुलाएँगे या इस कोड से उनको डिफाइन किया गया है। वैसे ही जो ब्रेड्स हो गए उनको देखो इस कोड से डिफाइन किया गया है, और बटर जो है उनको इट, इस कोड से डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सबसे इंपॉर्टेंट यही है, इसका फुल फॉर्म याद रखना। What is HSN code? HSN code जो है वो क्या है बताती हूँ, फिर से बताती हूँ कि जो हमारे जितने भी गुड्स है, देयर आर कितने गुड्स है यार, ये लैपटॉप जो है वो भी एक गुड है। अगर मैं लैपटॉप खरीदने जाऊँगी तो लैपटॉप का एक पर्टिकुलर कोड होगा, ओके। जैसे हम लोग वॉशिंग मशीन अगर खरीदने जाएँगे तो वॉशिंग मशीन का भी एक कोड होगा, ठीक है। तो सारे जो गुड्स है ना उनको एक यूनिक कोड से डिफाइन किया गया है या क्लासिफाइड किया गया है, हम ये बोल सकते हैं। एचएसएन का फुल फॉर्म है हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर, इसका फुल फॉर्म याद रखना, इसकी स्पेलिंग याद करना, ठीक है। याद समझ में आया? तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक दो तीन चार पांच, पांच आइटम हमने खरीदे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो सेकेंड कॉलम जो है वो समझा क्या है, एचएसएन कोड। एचएसएन कोड क्या होता है मैंने बता दिया। ये कोड आपको याद नहीं करना है, आप टेंशन मत लो। कोड क्या होता है, हर एक गुड का कोड याद करना पड़ेगा क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, याद नहीं करना है। और ये थर्ड कॉलम क्या है, नेम ऑफ द प्रोडक्ट, मतलब हमने क्या क्या खरीदा है उसकी लिस्ट बन रही है। तो चलो यहाँ पे देखते हैं कि क्या क्या हमने खरीदा है और हमको पता ही नहीं कि हमने खरीदा है वो, वाह वाह वाह। तो यहाँ पे देखो पेड़े, ठीक है, पेड़े खरीदे हैं। तो पेड़े का जो रेट है वो है इस कॉलम में। तो पेड़े का जो रेट है वो क्या है, रुपीज फोर हंड्रेड पर केजी, ओके। एक किलो का जो भाव है वो कितना है, चार सौ रुपए। लेकिन हमने कितनी क्वांटिटी खरीदी, हमने तो सिर्फ आधा किलो ही खरीदा, पांच सौ ग्राम मतलब आधा किलो ही खरीदा, ठीक है। तो टैक्सेबल अमाउंट क्या हो गया, देखो ये टैक्सेबल अमाउंट मतलब क्या, ये वो अमाउंट होता है जिसपे हम टैक्स ले सकते हैं या यानी कि जिसपे टैक्स लिया जाता है। टैक्सेबल अमाउंट ध्यान से सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। टैक्सेबल अमाउंट मतलब वो अमाउंट जिसपे टैक्स ले सकते हैं या टैक्स लिया जा सकता है, वो होता है टैक्सेबल अमाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सिंपल सा फंडा है कि एक किलो का जो प्राइस है एक किलो का जो प्राइस है वो क्या है, 400 है, बट हमने तो लिए सिर्फ आधा किलो, तो आधो कि-, आधा किलो का जो प्राइस है वो हो जाएगा आधा, that is 200। तो इसलिए देखो यहाँ पे आया है 200। तो अभी ये जो, ये जो 200 रुपीज है ना, इस पे टैक्स लगेगा। और जो पेड़े है उस पे जो जीएसटी रेट है, the rate of the GST, जो Rate of the GST, याद रखना जो रेट है ना वो परसेंटेज में होगा, ठीक है। तो जो Rate of GST है पेड़े पे वो कितना है, 5% है, यानी कि 5% टैक्स लगता है पेड़े पे। अब देखो ये जो 5% है ना, ध्यान से सुनना, ये जो 5% है ना वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, that is 2.5% and 2.5%, okay. तो ये जो 2.5% है वो जाएगा हमारा सीजीएसटी यानी कि central goods and service tax, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगा, और ये जो 2.5% है वो जाएगा एसजीएसटी, वो होगा एसजीएसटी यानी कि ये जाएगा स्टेट गवर्नमेंट को। तो देखो यहाँ पे वही लिखा है, यहाँ पे देखो ये हमारा जो कॉलम है, अगर आप ये कॉलम देखोगे, देखो अच्छे से बताती हूँ, यहाँ पे देखो ये जो हमारा कॉलम है ये कौन सा है, सीजीएसटी का है। तो यहाँ पे रेट देख लो, रेट क्या है 2.5%, ओके। तो आप जब 200 का 2.5% निकालोगे तो आपको मिलेगा 5 रुपया। अब ये कैसे निकालते हैं, टेंशन मत लो, जब हम लोग, अ, practice set 4.1 करेंगे तब मैं आपको बताऊंगी, या आप यहाँ पे भी एक दो सम आपको बता दूंगी, बट इतना लोड मत लेना, अब, अभी आप लोड मत लो, अब थोड़ा सा शांत मन से सिर्फ सुनो, ठीक है, ओके। अब देखो ये जो हमारा नेक्स्ट है, नेक्स्ट कॉलम जो है वो क्या है, वो है हमारा एसजीएसटी का। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी जो रेट है वो कितना है, रेट मतलब परसेंटेज में डिफाइन होगा, that is 2.5%, और इसका जो टैक्स है वो कितना आया, फाइव, फाइव रुपीज आया। इसका मतलब क्या कि जब हम ये देखो, ये जो 200 है ना, ऐसे कैसे निकालते देखो, ये 200 का, 200 का जो 2.5% होगा वो कितना होगा, वो कैसे निकालने का देखो, तो यहाँ पे लिखेंगे 2.5% ऑफ 200। तो ये 200 का 2.5% कितना होता है, तो इसको सॉल्व करेंगे 2.5, और ये पर्सन का जो, पर्सन का जो साइन है वो चे-, अ, वो जो है उसको हम क्या कर देंगे, अपॉन 100 करके लिख देंगे, ठीक है। परसेंटेज का साइन मतलब होता है अपॉन में 100 लिख दो, ऑफ मतलब इनटू और आगे है 200, ठीक है। तो ये दो जीरो कैंसिल, और यहाँ पे 2.5 इंटू 2 करो तो आपको देखो 5 मिलेगा। तो ऐसे ये कैलकुलेट होता है सीजीएसटी और एसजीएसटी, ठीक है। तो इसलिए देखो वो 5 5 आया, और यहाँ पे टोटल अमाउंट क्या बन गया, तो यहाँ पे देखो जो टैक्सेबल अमाउंट था वो तो सिर्फ 200 रुपया था, लेकिन 5 रुपया लगा एसजीएसटी और सीजीएसटी, है ना, दोनों 5-5 रुपया लगा, तो यानी कि टोटल अमाउंट हो गया 200 प्लस 5 प्लस 5 that is 210, okay. तो यहाँ पे देखो ऐसे होता है, ठीक है। अगर आपको नहीं समझा ना कोई बात नहीं, अभी आपके मन में बहुत क्वेश्चन चल रहे होंगे, जैसे कि ये 5% जो है, मतलब ये Rate of GST जो है वो हमको कैसे पता चलेगा, तो वो सब आप टेंशन मत लो, वो सब आपको मेंशन किया होगा क्वेश्चन में। और बस आपको ये याद रखना है कि जो जीएसटी है ना वो फर्दर दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है, that is SGST and CGST, ठीक है, इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है, ये याद रखना। जैसे कि एक और एक कॉलम देखते हैं, ठीक है। अभी अगर देखो नहीं समझा ना आप, इतना टेंशन मत लो, बस थोड़ा समझने की कोशिश करो, क्योंकि जब हम क्वेश्चन करेंगे ना तब वो और अच्छे से समझता है। जैसे कि अभी मैं आगे आपको बताती हूँ, रुको। अब जैसे कि यहाँ पे देखो सेकंड जो है, सेकंड गुड हमने क्या खरीदा है, चॉकलेट खरीदे हैं, ठीक है। तो चॉकलेट का जो एचएसएन कोड है वो ये है, वैसे तो हमको वो लर्न करना ही नहीं है। तो चॉकलेट की जो रेट है वो क्या है, रुपीज एटी, और हमने कितना खरीदा, क्वांटिटी हमने कितना खरीदा, that is one बार, मतलब एक बार हमने खरीदा तो एक बार की कीमत है अस्सी रुपया, इसलिए जो हमारा टैक्सेबल अमाउंट हो गया वो हो गया एटी, ठीक है। टैक्सेबल अमाउंट मतलब वो अमाउंट जिसपे टैक्स लिया जाएगा, तो इस पे अभी ये जो एटी रुपीज है ना, इस पे टैक्स लिया जाएगा अभी, ठीक है। तो जो Rate of GST है चॉकलेट्स के ऊपर वो कितना है, तो वो है 28%। यस, बहुत ज्यादा है, चॉकलेट्स जो है वो उस पे बहुत जीएसटी लगता है, हाँ, यानी कि बहुत टैक्स लगता है। तो अब बोलोगे आपको कैसे पता ये 28% और हमको कैसे पता चलेगा? अरे वो टेंशन क्यों लेते हो आप, वो सब बुक दिया रहेगा ना क्वेश्चन में, आपको क्यों टेंशन लेना है, ठीक है, टेंशन मत लो, ये सब दिया हुआ है। और अभी हम लास्ट में एक चार्ट भी देखेंगे जिसमें आपको गुड्स एंड सर्विसेज के जो रेट्स है, जीएसटी के जो रेट्स है वो भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो अभी देखो ये जो Rate of GST है चॉकलेट पे वो कितना है, 28% है, ठीक है। लेकिन ये जो 28% है वो टू इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, that is आपको पता ही है कि 28 के टू इक्वल पार्ट्स करेंगे तो that will be 14% and 14%। तो ये 14% जो है वो जाएगा सीजीएसटी को, और ये वाला जो 14% है वो जाएगा, यानी कि वो होता है एसजीएसटी को और वो जाता है स्टेट गवर्नमेंट को। तो इसलिए देखो यहाँ पे ये जो हमारा, ये जो हमारा कॉलम है यहाँ पे क्या लिखा है देखो 14% Rate of CGST है 14%, और यहाँ पे अगर हम लोग 14% निकालेंगे 18 का, ठीक है, हमको क्या करना है, ये जो 80 रुपीस है इस पे जो ये जो हमारा है वो टैक्सेबल अमाउंट है, अगर हम लोग 80 रुपीस का 14% निकालेंगे तो हमको मिलेगा 11.20। ओके, अब ये कैसे निकलता है, टेंशन मत लो, क्वेश्चन करेंगे तब बता दूंगी। एंड नेक्स्ट हमारा Rate of SGST जो है that is also 14%, ठीक है, एंड जो 14% होता है 80 रुपीस का वो है 11.20। ओके, तो टोटल अमाउंट, टोटल अमाउंट जो है वो कितना हुआ बताओ। देखो 80 रुपीस तो हमारा एक्चुअल प्राइस था, लेकिन अभी सीजीएसटी और एसजीएसटी लगा, दैट इज 11.20, प्लस कर रही हूं मैं, ठीक है, प्लस कर रही हूं, प्लस 11.20, इसको प्लस अच्छे से करना, और ना प्लस में अगर आप गड़बड़ करोगे तो मार खाओगे, पॉइंट के नीचे पॉइंट रखना, याद रखना। तो यहाँ पे देखो टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, देखो ये था हमारा टैक्सेबल अमाउंट, यहाँ पे लिखती हूँ this is our taxable amount, ठीक है, टैक्सेबल अमाउंट, ये है हमारा सीजीएसटी और ये है हमारा एसजीएसटी। अब इसको, इसको ऐड करो तो ये जीरो, टू प्लस टू फोर, यहाँ पे पॉइंट के नीचे पॉइंट, यहाँ पे टू, यहाँ पे एट नाइन टेन, यानी कि एक सौ दो पॉइंट फोर्टी पैसे। तो यहाँ पे देखो वही लिखा है एक सौ दो पॉइंट फोर्टी पैसे, तो ऐसे होता है, ठीक है। वैसे ही नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट हमने क्या खरीदा, आइसक्रीम खरीदा, तो आइसक्रीम का जो प्राइस है वो क्या है, रुपीज टू हंड्रेड पर पैक, यानी कि एक पैक की कीमत है टू हंड्रेड रुपीज। और एक पैक मतलब क्या होता है, एक पैक मतलब अभी पता नहीं कि उसमें कितना होगा, तो यहाँ पे लिखा है देखो क्वांटिटी देखो क्या लिखा है, हमने एक पैक ही खरीदा है और एक पैक जो है वो क्या है, फाइव हंड्रेड ग्राम का है, तो यानी कि एक पैक की कीमत है दो सौ रुपया, तो यानी कि जो हमारा टैक्सेबल अमाउंट है वो हो गया दो सौ रुपया, ठीक है। अभी ये जो दो सौ रुपया है उस पर जीएसटी लगेगा, तो आइसक्रीम का जो Rate of GST है वो है एटीन परसेंट, कितना है एटीन परसेंट, तो इसलिए देखो वो नाइन नाइन परसेंट में डिवाइड हो गया, ठीक है, नाइन नाइन परसेंट में डिवाइड हो गया। और यहाँ पे जो नाइन परसेंट होता है टू हंड्रेड का, देखो दो सौ रुपए पे नाइन परसेंट लगेगा, तो नाइन परसेंट जो होता है टू हंड्रेड का वो होता है eighteen rupees, and again nine percent जो है वो टू हंड्रेड का होता है एटीन रुपीज, ठीक है। तो ये दो सौ प्लस अठारह प्लस अठारह करो तो आपको मिलेगा दो सौ थर्टी सिक्स, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, टोटल हो जाएगा। वैसे ही ब्रेड ले लो, ब्रेड जो है वो रुपीज थर्टी फाइव है, हमने एक पैक खरीदा तो यानी कि थर्टी फाइव ये हमारा टैक्सेबल अमाउंट होगा। तो यहाँ पे देखो जो ब्रेड है ना उस पे जीएसटी नहीं लगता है, यानी कि जीरो जीरो परसेंट, मतलब नो जीएसटी ऑन ब्रेड। और एक बात बता देती हूँ कि जो हमारा रोज का सामान होता है ना, रोज का जो खाना खाने पीने का सामान होता है रेगुलरली, जैसे कि मिल्क ले लो, ब्रेड ले लो, तो इसके ऊपर जीएसटी नहीं लगता है, जीरो परसेंट है, ठीक है। वो मैं आगे बताऊंगी आपको। तो यहाँ पे जीएसटी लगा नहीं, इसलिए देखो यहाँ पे सीजीएसटी एसजीएसटी दोनों जीरो जीरो है, यानी कि एक्चुअल प्राइस जो है वो भी थर्टी फाइव होगा, यानी कि टोटल जो है वो भी थर्टी फाइव होगा। And last but not least butter खरीदा हमने, बटर पे तो लगेगा भाई, बटर तो बटर पे तो लगेगा। तो यहाँ पे क्या दिया, रुपीज फाइव हंड्रेड पर केजी, मतलब एक केजी का जो प्राइस है वो फाइव हंड्रेड रुपीज है। लेकिन हमने तो कितना खरीदा, हमने तो सिर्फ टू फिफ्टी ग्राम ही खरीदा, तो इसका मतलब अभी हमको टू फिफ्टी ग्राम के हिसाब से प्राइस निकालना पड़ेगा, तो that is one hundred and twenty five होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पर केजी, एक केजी का प्राइस पांच सौ रुपया था, लेकिन हमने तो सिर्फ कितना खरीदा, टू फिफ्टी ग्राम खरीदा ना, तो यानी कि यहाँ पे प्राइस जो है, जो टैक्सेबल अमाउंट होगा वो कितना होगा, वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव। और अभी जो बटर है उस पे जो Rate of GST है that is twelve percent, तो इसलिए यहाँ पे देखो ये ट्वेल्व परसेंट जो है वो सिक्स सिक्स में डिवाइड हो चुका है, ओके, सिक्स परसेंट सीजीएसटी, six percent SGST. ये जो है ना, ये जो सिक्स परसेंट है, ये जो सिक्स परसेंट है, सिक्स परसेंट जो है वो क्या है मैं बताती हूँ। This is rate of, इसको याद रखना कैसे रीड करते देखो, this is rate of CGST, ये क्या है, Rate of CGST है, और ये क्या है हमारा, ये है rate of SGST, rate of SGST, ठीक है, इसको अच्छे से याद रखो। तो जब हम लोग वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव का सिक्स परसेंट निकालेंगे तो वो मिलेगा सेवन पॉइंट फाइव जीरो, और सेम यहाँ पे भी सेवन पॉइंट फाइव जीरो, और फिर आप तीनों को ऐड कर लो। किस किस को ऐड करोगे, एक तो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव जो हमारा टैक्सेबल अमाउंट है, प्लस हम लोग क्या करेंगे सेवन पॉइंट फाइव जीरो करेंगे, seven point five zero and plus आगे हम क्या करेंगे सेवन पॉइंट फाइव जीरो करेंगे, तो जो आंसर आएगा that is zero zero, यहाँ पे वन पॉइंट के नीचे point, seven plus seven fourteen, fourteen plus one fifteen, और यहाँ पे ये ट्वेंटी हो गया, यानी कि वन फोर वन फोर्टी आया, देखो ये वन फोर्टी। और फिर आप इनको पूरा ऐड करो, ये जो लास्ट का जो कॉलम है ना इनको ऐड करो, तो यहाँ पे देखो कॉलम को ऐड करने के बाद कितना कितना मिला है, seven hundred and twenty three point forty पैसे, मतलब इतने पैसे हम लोग देंगे इतने सारे गुड्स के, ठीक है। तो यहाँ पे जो, यहाँ पे जो सीजीएसटी है और एसजीएसटी है, यहाँ पे देखो ये 41 रुपीज पॉइंट सेवेंटी पैसे, 41 रुपीज पॉइंट सेवेंटी पैसे, ये जो है ये जाएगा हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट को और ये जाएगा हमारा स्टेट गवर्नमेंट को। ये है हमारे टैक्स, ठीक है, that is GST, ये हमारे जीएसटी है, ठीक है। समझ में आया? अगर नहीं समझ में आया ना प्लीज अभी इतना लोड मत लेना, थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, इनाफ है आपके लिए। तो I hope आपको ये बिल अच्छे से समझा होगा, लेकिन अगर आपको मान लो ये बिल अच्छे से समझा नहीं तो मैं आपको एकदम शॉर्ट में बताती हूँ। देखो ध्यान से सुनना, ये जो बिल है इसके ऊपर क्या होगा, जो दुकान है उसका एड्रेस होगा और जो दुकान वाला जो है मतलब कि जिसकी दुकान है उसका फोन नंबर होगा और ईमेल एड्रेस होगा। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे जीएसटी आईएन भी होगा, that is goods and service tax identification number होगा। उसके बाद यहाँ पे बिल नंबर होगा जिसको हम इनवॉइस नंबर बोलते हैं, और बिल का जो डेट होगा वो होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं आपको समझाती हूँ कि तो जो सारे गुड्स है ना वो एक यूनिक कोड से डिफाइन किए गए हैं, एक यूनिक कोड से उनको क्लासिफाई किया गया है, और वो जो कोड है उसका नाम है एचएसएन कोड, जिसका फुल फॉर्म है हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे देखो जो गुड्स होते हैं ना उनका सारे गुड्स का क्या होता है, रेट्स, Rate of GST जो है ना वो ऑलरेडी पहले से डिफाइन किया गया है गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आपने देखा कि जो पेड़े हैं यानी कि जितने भी टाइप के पेड़े होंगे उस पे जो जीएसटी है वो कितना लगता है, that is rate of GST. और हमेशा याद रखना जब मैंने रेट बोला या जो भी रेट बोलता है ना तो rate will be in percentage. तो जो Rate of GST है पेड़े के ऊपर वो कितना है, 5%, ठीक है। ये तो क्लियर है, ये है हमारा Rate of GST. अब क्या होगा ना कि ये जो जीएसटी है ना, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, जीएसटी जो है वो दो कंपोनेंट में डिवाइड हो गया है, that is SGST and CGST. तो अब ये 5% जो है ना वो भी दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, that is 2.5%, 2.5%, ठीक है। अब ये 2.5% और ये 2.5% क्या है, तो ये जो 2.5% है वो है Rate of CGST. ध्यान से सुनो, rate of CGST that is rate of central goods and service tax, ठीक है। और यहाँ पे ये जो दूसरा 2.5% है ये है हमारा Rate of SGST, इसका फुल फॉर्म है rate of state goods and service tax, ठीक है, ओके। अभी यहाँ पे देखो ये जो जीएसटी है वो हम किसके ऊपर कैलकुलेट करते हैं, तो ये हम लोग कैलकुलेट करते हैं टैक्सेबल अमाउंट के ऊपर। टैक्सेबल अमाउंट मतलब एक ऐसा अमाउंट जिसपे टैक्स लिया जाएगा उसके ऊपर हम लोग ये जीएसटी कैलकुलेट करते हैं। और कैसे कैलकुलेट करना, ठीक है, देखो एक एग्जांपल देती हूँ। जैसे कि हमारा यहाँ पे पेड़े जो है उसका जो प्राइस हुआ था वो कितना हुआ था, 200 रुपीज हुआ था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमको क्या फाइंड करना है, अभी जीएसटी लगेगा इस पेड़े के ऊपर, तो जीएसटी is divided, आगे डिवाइड हो चुका है। तो अभी हम लोग फाइंड करेंगे सीजीएसटी पहले फाइंड करेंगे। Rate of CGST पता है, लेकिन हमको एक्चुअल में उसका अमाउंट फाइंड करना है, रुपीस फाइंड करना है, ठीक है, रुपीस में फाइंड करना है। तो अभी हम फाइंड करेंगे कि ये जो 200 रुपए है इसका 2.5% कितना होता है। तो ऐसा होता है, देखो 2.5% ऑफ 200, इसका मतलब ये होता है कि 200 का 2.5% कितना होता है। तो इसको सॉल्व करो, 2.5% मतलब क्या, आप अपॉन में 100 डाल दो, ऑफ मतलब इनटू 200, ठीक है, ये मैं आगे आपको सिखाऊँगी। एंड ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो कैंसिल, 2.5 इंटू 2 मतलब 2.5 को डबल करो तो क्या मिलेगा, 5, 5 यानी कि 5 रुपीज। तो यानी कि यहाँ पे क्या मिला हमको कि जो सीजीएसटी है that is 5 rupees मिला, और यहाँ पे सेम अगर आप देखोगे तो एसजीएसटी भी 5 रुपीज हो जाएगा। मतलब टोटल हमारा जो जीएसटी है वो कितना हो गया, 5 rupees plus 5 rupees that is 10 rupees, ठीक है। वैसे अगर देखा जाए तो हमारा जीएसटी जो है वो है 10 रुपीज, और ये जो 10 रुपीज है वो फर्दर दो पार्ट में डिवाइड हो चुका था, 5 रुपीज एंड 5 रुपीज में, ठीक है। यानी कि स्टेट गवर्नमेंट को जाएगा 5 रुपया, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी जाएगा 5 रुपया, और इसी पैसे से वो क्या करते हैं, हमारे देश को ग्रो करते हैं, सड़कें बनाते हैं, वो सब मतलब जो भी काम होता है वो सब करते हैं इस टैक्स के थ्रू, ठीक है, समझ में आया। तो टोटल जो प्राइस हुआ पेड़े का वो कितना हुआ, 200 तो था ही, लेकिन उसमें अभी 5 प्लस 5 ऐड हो जाएगा, that is 10 rupees add हो जाएगा, इसलिए टोटल प्राइस आया 210। ओके, ऐसे पूरा ये चलता है, ठीक है। अभी ये नीचे वाला जो है वो आप फिल कर लो, it is very easy, मतलब सीजीएसटी एसजीएसटी आपको बताना है। बस ये याद रखना कि रेट अगर बोला है तो rate should be in percentage, rate मतलब परसेंटेज में होगा, ठीक है। वैल्यू अगर होता है, वैल्यू लिखा हुआ होता है या फिर कॉस्ट लिखा हुआ होता है तो वो रुपीज में होता है, ये याद रखना। ओके, चलो अभी आगे हम लोग देखते हैं आगे, जैसे कि ये एक रियल बिल को समझते हैं, ये रियल बिल है हमारे सामने, यहाँ पे देखो ये रियल बिल है, तो इस बिल के ऊपर देखो बिल की डेट लिखी हुई है, ठीक है, बिल टाइम वगैरह भी लिखा है, बट it's okay. यहाँ पे ये नंबर लिखा है, मतलब ये बिल नंबर है, ये इनवॉइस नंबर है। जैसे कि नीचे देखो, ऐसा मत समझो कि जैसा मैंने बिल बताया अभी आपको पीछे वैसे ही एकदम सिस्टमेटिक फॉर्मेट में लिखा हुआ होगा, ऐसा कुछ नहीं होता, किधर भी कुछ भी लिखा हुआ होता है, ऐसा मतलब जरूरी नहीं है। तो नीचे देखो आपको नीचे जीएसटी आईएन मिल रहा होगा, जीएसटी आईएन मतलब goods and service tax identification number, ये तो पक्का आपको, अ, बिल के ऊपर यानी कि Tax Invoice के ऊपर मिलेगा। अब जैसे कि यहाँ पे देखो हमने क्या खरीदा, फ्रेश, फ्रेश, फ्रेश कॉफी खरीदी, ठीक है, अ, किसी का तो बिल उठाया है मैंने ये गूगल से, अभी आप समझ लो। फ्रेश कॉफी खरीदी, क्वांटिटी कितनी खरीदी, 2 खरीदी। उसके बाद यहाँ पे देखो रेट क्या है, रेट मतलब कि एक कॉफी की जो कीमत है वो है 40 रुपया, लेकिन हमने कितनी क्वांटिटी ली, 2 क्वांटिटी ली, यानी कि जो हमारा टैक्सेबल अमाउंट हो गया वो हो गया 80, है ना, क्योंकि एक कॉफी की कीमत 40 है तो हमने तो 2 खरीदा ना, तो बी-, अ, ब-, 20 बोल रही थी, तो 40 का डबल करो भाई 80 रुपया, तो ये हमारा टैक्सेबल अमाउंट है। अब इस अमाउंट पे क्या लिया जाएगा, टैक्स लिया जाएगा। तो यहाँ पे देखो जो कॉफी है ना उसका जो Rate of GST है वो है 12%, तो 12% है मतलब कि यहाँ पे सीजीएसटी हो जाएगा, Rate of CGST हो जाएगा, अ, 6% और रेट ऑफ एसजीएसटी भी हो जाएगा 6%। तो इसलिए देखो यहाँ पे ये रेड कलर के बॉक्स में आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे देखो लिखा भी है सीजीएसटी एसजीएसटी जो रेट है वो है 6% 6%, तो यहाँ पे एटी रुपीज पे क्या लगेगा, 6% लगेगा। तो 80 का 6% जो है वो होता है फोर रुपीज एंड एटी पैसा। यहाँ पे भी देख लो फोर रुपीज एंड एटी पैसा। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा सीजीएसटी है, ये हमारा क्या है, ये हमारा एसजीएसटी है, और ये हमारा क्या है, ये हमारा टैक्सेबल अमाउंट है। This is our taxable amount, ठीक है। अभी आप लोग इसको ऐड कर लो तो ये हमारा टोटल जो बिल है वो इतना बनेगा। टोटल बिल एक्चुअली में इतना बनेगा, राउंड ऑफ करके जो है वो इतना आया, ठीक है। राउंड ऑफ वगैरह नहीं होता है, मतलब अभी पैसे कैसे दे ना, तो राउंड ऑफ कर देते हैं उन लोग, ठीक है। तो यहाँ पे जो आप ऐड करना 80 प्लस क्या करेंगे हम लोग, 4.80 करेंगे और प्लस 4.80 करेंगे तो आंसर मिलेगा हमको 89.60, ठीक है, ये मिलेगा। तो ये है हमारा टोटल अमाउंट, इतना पैसे हम देके आए हैं दो कॉफी के, ठीक है, दो फ्रेश कॉफी के, ऐसा यानी कि तो, अगर अप्रोक्सीमेटली देखा जाए तो 90 रुपीज हमने दे दिया, ठीक है। चलो समझ में आया, ओके। तो ये हो गया। अभी आ जाते हैं हम लोग tax invoice of services provided, जो भी हमको सर्विसेज प्रोवाइड की गए है उसका ये बिल है, ठीक है। तो हम मान लो कि एक मस्त होटल में गए, खाना वाना खाया हमने, तो यहाँ पे वही लिखा है। तो ये जो सर्विसेज प्रोवाइडेड जो है, ये जो Tax Invoice है, चलो इसको देखते हैं। तो यहाँ पे भी क्या क्या होगा इस बिल के ऊपर, let us सी। तो यहाँ पे देखो जो हमारा होटल वगैरह है या जो भी रिसोर्ट, अ, रेस्टोरेंट वगैरह है उसका यहाँ पे एड्रेस होगा। तो यहाँ पे देखो उसका एड्रेस लिखा हुआ है, पुणे में है ये वाला जो होटल है वो। यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखा हुआ है ओनर का, ईमेल एड्रेस भी लिखा हुआ होगा, ये इनवॉइस नंबर मतलब बिल नंबर लिखा हुआ है, जीएसटी आईएन मतलब क्या होता है पता ही है, अभी बोलने की जरूरत नहीं है, वो तो मेंशन होगा ही होगा, भले ही कुछ भले कुछ और मेंशन ना हो, जीएसटी आईएन मेंशन होता है, that is goods and service tax identification number. और ये हमारा इनवॉइस डेट है, मतलब बिल का डेट है, ठीक है। चलो अभी हमने क्या क्या खाया, let's see. और सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो अब मुझे बताना है, यानी कि यहाँ पे देखो अब तक तो आपको ये दोनों बिल सेम ही नजर आ रहे हैं, बट इनमें एक डिफरेंस है, और वो एक डिफरेंस क्या है जो अब मैं आपको बताने वाली हूं। तो यहाँ पे देखो जो सारे सर्विसेज है ना उनको भी एक कोड से डिवाइड किया गया है। क्या वो एचएसएन कोड है? नहीं। तो जो सर्विसेज होते हैं ना उनको भी एक कोड से डिवाइड किया गया है, एंड वो है सैक। यहाँ पे देखो लिखा भी है एस ए सी, सैक, और इसका फुल फॉर्म है सर्विस अकाउंटिंग कोड। यस, इसको याद कर लो। सैक जो है वो क्या है, अगर कोई पूछेगा what is sac, तो सैक क्या है आप बोलोगे पहले तो सैक is the, sac का फुल फॉर्म है सर्विस अकाउंटिंग कोड, और ये जो कोड है ये किसको दिया गया है, सर्विसेज को दिया गया है। तो जो सारे सर्विसेज होते हैं उनको भी एक, अ, यूनिक कोड से क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। तो सैक क्या होता है समझ में आया आपको, बड़ा सिंपल है। तो सैक देखो यहाँ पे ये सारे सैक है, मतलब ये सारे सर्विसिंग जो सर्विसेज है उसके कोड है। तो यहाँ पे देखो जैसे कि हमने क्या क्या खाया, तो हमने एक कॉफी ली, तो कॉफी का एक यूनिक कोड डिफाइन किया गया है कि हमने, अ, हमारे सर्विसेज, अ, मतलब हमको जो सर्विस दी उसमें सबसे पहले कॉफी आई हमारे लिए, तो उसका एक कोड है that is 9961। ये कोड याद नहीं करना है, आप टेंशन मत लो, ठीक है। क्वांटिटी कितना लिया, एक लिया। जो रेट है वो कितना है, 20, यानी कि कॉफी जो है एक कप की कीमत जो है वो ट्वेंटी रुपीज है, यानी कि टैक्सेबल अमाउंट कितना हुआ, ट्वेंटी हुआ, ठीक है, मतलब कि इस पे टैक्स लगेगा। अब तो टैक्स लगेगा तो Rate of GST क्या है, तो यहाँ पे देखो सीजीएसटी और एसजीएसटी दिया है two point five percent, two point five percent, मतलब कि टोटल जो जीएसटी है वो क्या हो जाएगा two point five plus two point five करो तो यानी कि फाइव परसेंट, तो यानी कि ये हमारा Rate of GST है, Rate of GST है फाइव परसेंट, बट इसका कुछ काम नहीं है, मैं ऐसे ही समझा रही हूँ। तो ये फाइव परसेंट जो है वो दो पार्ट में डिवाइड हो गया है, that is two point five percent, two point five percent. तो ये है हमारा रेट ऑफ सीजीएसटी, ये है हमारा रेट ऑफ एसजीएसटी। अब हमको यहाँ पे देखो, यहाँ पे निकालना है, इसको फील करना है, तो चलो फील करते हैं क्या है इसमें। तो अभी हम क्या निकालेंगे, टू पॉइंट फाइव परसेंट निकालेंगे किसका, ट्वेंटी का। तो कैसे निकालते हैं, जैसे कि मैंने बताया था ऐसे लिखो टू पॉइंट फाइव परसेंट ऑफ ट्वेंटी, तो टू पॉइंट फाइव परसेंट मतलब two point five upon hundred, of मतलब इनटू और आगे ट्वेंटी। चलो इसको सॉल्व करो, तो ये जीरो, ये जीरो कैंसिल। तो यहाँ पे देखो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, ये देखो टू वन जा टू, यहाँ पे नीचे हो गया टू फाइव जा टेन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे फाइव वन जा फाइव और पहले हो जाएगा जीरो जा, फिर पॉइंट, फिर आ जाएगा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि जो हमारा, अ, सीजीएसटी है वो लगा जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि फिफ्टी पैसे बोलते हैं इसको, ठीक है। और वैसे ही जो एसजीएसटी है वो भी हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव ओनली, ओके, वही होगा, सेम होता है सीजीएसटी एसजीएसटी, समझ में आया? ओके, अभी हमने नेक्स्ट और क्या ऑर्डर किया था, मसाला टी। ओ वाह, मसाला टी, और उसका जो कोड है वो क्या है, ये कोड है, बट हमको नहीं, इसको याद नहीं करना है, ठीक है। याद रखना सारे सर्विसेज को एक यूनिक कोड से डिफाइन किया गया है, क्लासीफाई किया गया है, जिसको बोलते हैं सेक, सर्विस अकाउंटिंग कोड, याद रखना, ठीक है। मसाला टी हमने कितना मंगाया, एक मंगाया, रेट कितना है दस रुपया, और हमने एक ही मंगाया है तो मतलब कि टैक्सेबल अमाउंट हो गया दस। और यहाँ पे देखो तो यहाँ पे अभी ये फिल करना है हमको, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे ये दिया है, मतलब कि जो रेट ऑफ एसजीएसटी है वो है टू पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब कि रेट ऑफ सीजीएसटी भी कितना होगा, टू पॉइंट फाइव परसेंट ही होगा। नॉर्म, ये तो कब से हम लोग सीख रहे हैं कि एसजीएसटी और सीजीएसटी का रेट सेम होता है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, टू पॉइंट फाइव परसेंट निकालेंगे किसके ऊपर, टेन रुपीज के ऊपर, क्योंकि ये टैक्सेबल अमाउंट है ना, इस पे टैक्स लगेगा। तो यानी कि अभी यहाँ पे देखो कैसे निकालने का, two point five percent of ten, ten का टू पॉइंट फाइव परसेंट कितना होता है, चलो, चलो फाइंड करते हैं, two point five upon hundred into ten, ठीक है। तो ये जीरो, ये जीरो कैंसिल, यहाँ पे अभी इसको हम करेंगे तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव अपॉन टेन बचा, तो टू पॉइंट फाइव अपॉन टेन बचा मतलब इसका आंसर होगा जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, ठीक है, सॉरी जीरो पॉइंट टू फाइव। अगर आपको है ना ये डेसिमल, आपको अगर ये डेसिमल सॉल्व करना नहीं आता है ना तो बहुत अच्छी बात नहीं है, इसलिए मैं आपको एक वीडियो का लिंक दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन में, जहां पे मैंने डेसिमल कैसे शिफ्ट होते हैं, डेसिमल को कैसे सॉल्व किया जाता है वो आपको मिलेगा, ठीक है, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वो वीडियो देख लेना। तो यानी कि यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे जो हमारा सीजीएसटी निकला, जो वैल्यू ऑफ सीजीएसटी निकला वो कितना मिला, निकला 0.25। 0.25 मतलब क्या, 0.25 मतलब 25 पैसे। तो हमारा अगर सीजीएसटी 0.25 निकला है तो मतलब एसजीएसटी भी क्या होगा, 0.25 ही होगा। क्लियर हो गया। चलो अब आगे आ जाते हैं। फिर हमने क्या मंगाया, फिर हमने मसाला डोसा मंगाया और हमने दो मसाला डोसा बना मंगाए, लेकिन एक की कीमत थी सिक्सटी रुपीज। यहाँ पे जो रेट लिखा हुआ होता है वो एक के हिसाब से लिखा हुआ होता है। तो एक मसाला डोसा की, मसाला डोसा बोल रही हूँ, मसाला डोसा ही होता है ना, मसाला डोसा की कीमत है सिक्सटी रुपीज, लेकिन हमने तो दो मंगाए थे, तो दो की कीमत क्या हो जाएगी, सिक्सटी इंटू टू करो, दैट इज वन ट्वेंटी। तो अभी ये वन ट्वेंटी है, मतलब ये टैक्सेबल अमाउंट है, मतलब इस पे टैक्स लगेगा। अभी कितना टैक्स लगेगा, तो यहाँ पे देखो रेट ऑफ सीजीएसटी दिया है टू पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब रेट ऑफ एसजीएसटी भी कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव परसेंट। अभी हम क्या करेंगे, 120 का 2.5% निकालेंगे, दैट इज 2.5% ऑफ 120, क्योंकि इस पे, इस पे जीएसटी लगेगा ना, मतलब इस पे टैक्स लगेगा ना, जो भी हो जीएसटी मतलब एसजीएसटी सीजीएसटी दोनों लगेगा। ओके, तो यहाँ पे अभी लिखेंगे 2.5 अपॉन 100 ऑफ मतलब इनटू एंड 120, तो ये जीरो ये जीरो कैंसिल, और यहाँ पे अभी सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अब इसको सॉल्व करेंगे फाइव वन जा फाइव, फाइव जीरो जा पॉइंट फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यानी कि अभी इसको सॉल्व करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव इंटू क्या है यहाँ पे सिक्स है, तो सिक्स करेंगे तो फाइव सिक्स जा थर्टी और यहाँ पे ये थ्री और पॉइंट, यानी कि थ्री रुपीज, थ्री रुपीज हमारा लगा सीजीएसटी, और थ्री रुपीज लिख रही हूँ, रुपीज लिखा तो भी चलेगा। वैसे ही एसजीएसटी भी कितना हो जाएगा, थ्री रुपीज। तो अभी टोटल करना है तो टोटल करो, यहाँ पे अगर इस, इस कॉलम को टोटल करो पहले, फिर मैं यहाँ पे ये रफ कर देती हूँ, रुको अभी टोटल करते हैं, ठीक है। अरे टेंशन मत लो, इतना हार्ड नहीं है आप जितना समझ रहे हो, अभी थोड़ा सुनो बस, थोड़ा सा सुनो, ऐसे भागो मत, थोड़ा ठहरो, अच्छे से समझो। तो यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी प्लस टेन हो गया थर्टी, और ये वन ट्वेंटी मतलब कि यहाँ पे हो जाएगा वन फिफ्टी रुपीज टोटल हुआ। लेकिन यहाँ पे देखो हमारा सीजीएसटी और एसजीएसटी कैलकुलेट करेंगे कि यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कितना पैसा जाएगा और स्टेट गवर्नमेंट के पास कितना पैसा जाएगा और हमको कितना देना है भाई, वो भी तो देखना पड़ेगा ना। तो यहाँ पे इसको ऐड करो, ऐड अच्छे से करना, ये 0.5 पहले मैं लिख रही हूँ, उसके बाद प्लस क्या लिखेंगे 0.25, याद रखना कि पॉइंट के नीचे पॉइंट ही आना चाहिए, और यहाँ पे थ्री रुपीज, तो थ्री यहाँ पे आएगा थ्री पॉइंट जीरो जीरो। तो इसको ऐड कर लो, जहां पे खाली दिख रहा है वहां पे जीरो लगा दो और ऐड करो, फाइव, फाइव प्लस टू होगा सेवन, पॉइंट के नीचे पॉइंट और यहाँ पे थ्री, तो यानी कि यहाँ पे मिला थ्री पॉइंट सेवन फाइव, तो यानी कि थ्री रुपीज एंड सेवेंटी फाइव पैसे जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगी। वैसे ही सेम यहाँ पे भी होगा, सेम स्टेट गवर्नमेंट का भी सेम ही होगा। हाँ, तो यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवेंटी फाइव पैसे यानी कि थ्री रुपीज एंड सेवेंटी फाइव पैसे जो है वो सेंट्रल सॉरी स्टेट गवर्नमेंट को जाएंगे। अब चलो यहाँ पे हम टोटल करते हैं, तो यहाँ पे हमारा टोटल जो है वो क्या होगा, टोटल यहाँ पे है ही नहीं, ग्रैंड टोटल क्या होगा, ग्रैंड टोटल तो यहाँ पे लिखा नहीं। चलो ग्रैंड टोटल हमको क्या करना है, देखो ग्रैंड टोटल में क्या होगा, ये 150 होगा, ये 150 टोटल हुआ था हमारा टैक्सेबल अमाउंट का, और सीजीएसटी जो है वो लगा था 3.75। तो इसको देखो मैं अच्छे से लिख रही हूँ, मैं ऐड कैसे कर रही हूँ वो आप देखो, पॉइंट के नीचे पॉइंट होना चाहिए, तो ये प्लस और यहाँ पे भी आएगा 3.75। देखो ये मैं अभी समझाती हूँ, ये हमारा है टैक्सेबल अमाउंट, ये हमारा टैक्सेबल अमाउंट था, ठीक है, टोटल टैक्सेबल अमाउंट था।
और यहाँ पे ये जो है वो हमारा सीजीएसटी है, ये हमारा एसजीएसटी है, ठीक है। तो अभी ऐड कर रहे हैं इसको, तो ये 0 1 7 प्लस 7 14 प्लस 1 हो जाएगा 15, पॉइंट के नीचे पॉइंट 3 3 6 और ये 7 और ये 1 5, यानी कि 157.50 पैसे हमको यहाँ पे देना पड़ेगा बिल, ठीक है। तो ये हमारा ग्रैंड टोटल है, समझ में आ गया? ओके, ऐसे होगा। अगर आपको कुछ नहीं समझा, मतलब थोड़ा बहुत तो कुछ सीखा ही होगा यार, ऐसे थोड़ी ना कि कुछ नहीं सीखा। जब हम क्वेश्चन करेंगे ना, I guarantee कि आपको और अच्छे से समझेगा, ठीक है। चलो आगे आ जाते हैं अभी हम लोग। तो अब यहाँ पे देखो हम लोग ये देखने वाले हैं जो हमारे अलग-अलग गुड्स है और जो अलग-अलग सर्विसेज है उनको, उनका जो Rate of GST है वो क्या है वो चलो हम लोग समझते हैं, ठीक है। ये जो Rate of GST है वो ऑलरेडी गवर्नमेंट ने जो है वो ऑलरेडी इनको अलग-अलग रेट में क्लासीफाई कर दिया है। हमको ये याद करने की इतनी जरूरत है नहीं क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन में सब कुछ मेंशन होगा। जैसे कि zero rated goods and services कौन से है, इस जीरो रेटेड मतलब जिसपे जीएसटी लगता ही नहीं है, okay, that is rate of GST 0%। तो ऐसे गुड्स एंड ऐसे सर्विसेज कौन कौन से हैं, जैसे कि essential commodities like food grains, fruits, vegetables, milk, salt, earthen pot etcetera. मतलब यहाँ पे तो बहुत लिमिटेड, लिमिटेड गुड्स लिखे हैं, जैसे कि रोज हमको जो यूज होते हैं ना डेली यूज, जैसे कि हम चाय पीते हैं, दूध पीते हैं, ये तो हमको डेली लगता है। वेजिटेबल्स हो गए, सब्जियां हो गई, फ्रूट्स हो गई, ये तो डेली है ना, डेली काम आता है। इस पे जीएसटी लेके तो हम कंगाल हो जाएंगे यार। तो ये जो गुड्स है वो क्या है, जीरो रेटेड गुड है, मतलब इन पे जीएसटी नहीं लगता है। वैसे ही कौन कौन से सर्विसेज है जिसपे जीएसटी नहीं लगता है, तो वो क्या है, चैरिटेबल ट्रस्ट एक्टिविटीज, यानी कि जो चैरिटीज वगैरह होते हैं उन पे जीएसटी नहीं लगता है। ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर, वाटर तो भाई डेली लगता है, अगर उस पे जीएसटी ले लिया तो क्या होगा। तो ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर, वाटर का जो ट्रांसपोर्ट होता है उस पे भी जीएसटी नहीं लगता है। Use of roads and bridges, अरे बाबा इस पे अगर जीएसटी ले लिया तो हम नीचे चलना ही, मतलब चलना ही छोड़ देंगे, है ना। इस पे अगर बोला कि अरे आप अगर एक कदम चलोगे तो इतना जीएसटी लगेगा, तो हम चलना ही छोड़ देंगे, हम नीचे ही नहीं जाएंगे, घर पे ही बैठे रहेंगे। तो ये जो हम रोड यूज करते हैं, ब्रिजेस यूज करते हैं, इसके ऊपर जीएसटी नहीं लिखा, नहीं लिया जाता है, ठीक है। पब्लिक लाइब्रेरी हो गई, लाइब्रेरी जो होते हैं उस पे भी जीएसटी नहीं होता है। Agricultural related service, okay, agriculture के रिलेटेड जो सर्विसेज होते हैं उस पे भी कोई जीएसटी नहीं लगता है। Education and health care services जो होते हैं उस पे भी जीएसटी नहीं लगता है, एंड that is etcetera. यहाँ पे बहुत सारे और भी गुड्स एंड सर्विसेज है जो जीरो रेटेड है, बट यहाँ पे कुछ आपको बता दिए गए हैं। उसके बाद आता है second, that is low rated, मतलब कि सबसे कम जो Rate of GST है वो कौन से गुड्स एंड सर्विसेज पे है वो चलो देखते हैं, जिसको यहाँ पे कौन से कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, लो रेटेड, ठीक है। तो यहाँ पे देखो Rate of GST है ना वो कैसे है, देखो एक तो 0% मतलब कि Rate of GST 0% मतलब जीएसटी लगता ही नहीं है। फिर एक होता है लो रेटेड मतलब 5% जो सबसे लो है 5%। उसके बाद आएगा 12% that is standard rate, ठीक है, स्टैंडर्ड रेटेड बोलते हैं इसको। फिर आता है 18% और ये हमारा स्टैंडर्ड रेट ही है, बट ये, ये जो था वो फर्स्ट स्लैब था, ये हमारा सेकंड स्लैब है, ठीक है।
और नेक्स्ट आता है 28% that is highly rated, ठीक है। तो ऐसे डिवाइड किया गया है Rate of GST। देखो याद करो मेरे साथ, 0% मतलब कि जीएसटी लगेगा ही नहीं। फिर आता है लो रेटेड that is 5%, उसके बाद आता है हमारा स्टैंडर्ड रेटेड स्लैब 1 जो है 12%, उसके बाद standard rated that is slab 2 जो है 18%, 80%, 18% जो है ना उसमें हमारे most of the goods and most of the services जो है ना वो होते हैं, ठीक है। मोस्ट ऑफ द गुड्स और मोस्ट ऑफ द सर्विसेज पे जो टैक्स लिया जाता है वो 18% वाला टैक्स लिया जाता है। एंड then highly rated, बड़े मतलब हाईली रेटेड वाले गुड्स एंड सर्विसेज उस पे जो टैक्स है वो कितना होता है, 28% Rate of GST होता है, ठीक है। चलो देखते हैं अभी 5% वाले कौन कौन से है, जैसे कि कौन कौन से गुड्स एंड कौन कौन से सर्विसेज है जिसमें 5% जीएसटी लगता है। तो that is commonly use item, that is LPG cylinder जो आता है हमारे घर पे, टी हो गया, कॉफी हो गया, ऑयल हो गया, honey, frozen vegetables and spices, sweets etcetera. तो इसलिए देखो जब हम लोग वो देखो याद करो वो जो हम बिल देख रहे थे, वो जो इनवॉइस देख रहे थे गुड्स का, तो यहाँ पे देखो स्वीट्स, स्वीट्स मतलब उसमें पेड़े वगैरह आते हैं, तो पेड़े जो होते हैं उसमें देखो कितना Rate of GST है, 5%। 5% वो आधा आधा डिवाइड हो गया था, 2.5, 2.5, याद करो, याद करो। हाँ वैसे यहाँ पे देखो कॉफी, कॉफी का भी 5% है, ठीक है। अभी आ जाते हैं सर्विसेज, कौन कौन से सर्विसेज है जिसपे 5% Rate of GST है, that is railway transport service, ठीक है। अगर रेलवे के थ्रू ट्रांसपोर्ट वगैरह हो रहा है तो उस पे 5% जीएसटी लगेगा। बस ट्रांसपोर्ट पे भी लगेगा, टैक्सी सर्विसेज वगैरह, airport, okay, air, airport, sorry air transport, economic class. Air transport में क्या होता है कि एक इकोनॉमिक क्लास होती है और एक बिजनेस क्लास होती है। जो बिजनेस क्लास होती है ना उस पे I think 28 वाला परसेंटेज लगता होगा, हाँ, क्योंकि वो हाईली रेटेड है ना भाई, बिजनेस क्लास मतलब कि कितना हाईली रेटेड में चला जाएगा वो, ठीक है। और फिर hotel providing foods and beverage etcetera, मतलब कि जो होटल्स आपको खाना पीना वगैरह दे रही है तो वो जो होटल्स है वो सर्विसेज प्रोवाइड करती है, तो उस पर भी 5% लगता है सारे सर्विसेज पे, ठीक है। क्लियर हो गया। तो अभी नेक्स्ट आ जाते हैं 12% वाले कौन से गुड्स एंड सर्विसेज है, देख लो आप यहाँ पे रीड कर लो यार, अभी मैं क्या बता रही हूँ, तो ये सब आप अच्छे से इसको रीड कर लेना, ठीक है। मैंने समझा तो दिया है आपको, ओके। वैसे यहाँ पे 18% वाले कौन कौन से गुड्स एंड सर्विसेज है वो आप यहाँ पे देख लो, परफ्यूम वगैरह हो गया, मेटल आइटम्स वगैरह हो गया, कंप्यूटर वगैरह हो गया, मॉनिटर वगैरह हो गया, तो इस पे 18% जीएसटी लगता है। और सर्विसेज कौन कौन सी है, जैसे कि कुरियर सर्विसेज है, ठीक है, लेटर वेटर खत वत पहुंचाना हो तो 18% लगेगा जीएसटी, याद रखना, ठीक है। उसके बाद सिनेमा वगैरह देखने जाओगे तो वहां पे भी 18% लगेगा। करेंसी एक्सचेंज, यानी कि आपको करेंसी एक्सचेंज करनी है, रुपीस का डॉलर डॉलर में करना है, डॉलर का रुपीस में करना है, तो आपको 18% जीएसटी पे करना पड़ेगा, ठीक है, ये सब होगा। एंड हाईली रेटेड वाले कौन से हैं, चला चलो देखते हैं, हाईली रेटेड वाले हम जरूर देखेंगे। तो गुड्स कौन कौन से जो है जिसपे 28% का जीएसटी लगता है। That is luxury items. जैसे कि लग्जरी आइटम्स में क्या क्या आ गया, कार्स वगैरह आ गए, राइट, मोटरसाइकिल्स वगैरह आ गया, और यहाँ पे लग्जरी कार्स वगैरह, पान मसाला, हम्म, पान मसाला में भी लगता है 28% of GST, vacuum cleaner and all होते हैं, dish washer, AC, washing machine, fridge, tobacco products, ये सब, यानी कि जो अल्कोहल वगैरह होता है या जो अल्कोहल सॉरी नहीं, टोबैको वगैरह होता है, पान मसाला जो होता है उस पर 28% जीएसटी वगैरह लगता है। और एसी हो गया, लैपटॉप वगैरह हो गया, I think laptop में 18% था, लैपटॉप में I think 18% है, uh, शायद वॉशिंग मशीन वगैरह में जो होता है ना वो 28% है, ठीक है। सर्विसेज जो 28% जीएसटी चार्ज करती है वो कौन सी है, 5 स्टार होटल में अगर रहोगे तो भाई जीएसटी ज्यादा लगेगा ऑब्वियसली। अम्यूजमेंट पार्क यानी कि पार्क वगैरह में जा रहे हो, वाटर पार्क में जा रहे हो तो 28% जीएसटी पे करना पड़ेगा आपको। कैसीनो वगैरह हो गया, रेस कोर्स हो गया, ये सब। आईपीएल गेम, अगर आईपीएल में जाना चाहते हो आप, टिकट खरीदना चाहते हो तो उस पर 28% जीएसटी लगेगा। एयर ट्रांसपोर्ट जो बिजनेस क्लास होता है उस पर 28% जीएसटी लगता है, ठीक है। ये जो रेट है वो वेरी कर सकते हैं क्योंकि ये जो बुक है वो आपकी 2018, 2018 में I think बनाई गई, बनाई गई थी, अभी तो 2022 चालू है, तो बहुत कुछ चेंजेस आ चुका है, आ भी चुका होगा, बट हमको पता नहीं और हमको पता भी नहीं हुआ तो भी चलेगा, तो टेंशन मत लो, ठीक है, समझ में आया। अब यहाँ पे देखो कुछ एक्टिविटीज दी है आपको, ये एक्टिविटी भाई आप कर लो, इजी ही है। यहाँ पे देख लो एक्टिविटी नंबर 1 क्या है, वैसे तो मैंने आपके लिए सॉल्व कर लिया है। यहाँ पे बोला है make the list of 10 things you need in your daily life. Okay, आपको ऐसे 10 चीजें, अ, ढूंढनी है या उनकी लिस्ट बनाओ जो आपको डेली लाइफ में लगती है। और फिर बोला है कि फाइंड द, अ, जीएसटी रेट्स, यानी कि उनका जीएसटी रेट्स भी बताओ, rates is, is, uh, rate should be in percentage, याद रखना। ओके, तो यहाँ पे बोला है find the GST rate with the help of GST rate chart given here. Uh, मतलब कि यहाँ पे देखो find the GST rates with the help of the GST rate chart given here, मतलब यहाँ पे देखो, ये देखो, ये हमारा, ये हमारा जो था ना, ये चार्ट था जीएसटी रेट का, तो इसके मदद से आप क्या करो, 10 ऐसे, आ, आइटम्स के लिस्ट बनाओ कि जो आप डेली यूज करते हो, ठीक है, और फिर यहाँ पे आप उसको फिल कर दो। जैसे कि यहाँ पे देखो कुछ लिखा भी है, न्यूज़पेपर हो गया, बुक हो गया। ओके, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो चार्ट है इसको कंप्लीट करना है। जैसे कि यहाँ पे देखो गुड्स, जैसे कि ले लो स्केचबुक, स्केचबुक आपके काम आता ही होगा, डेली यूज में होता ही होगा। इसका जो Rate of GST है वो है 12%, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप गूगल से भी आप सर्च कर सकते हो, अभी तो टेक्नोलॉजी इतनी वास्ट हो गई यार, गूगल यूज करो। और वैसे ही आप ले लो कंपोस्ट बॉक्स ले लो, कंपोस्ट बॉक्स भी आप रोज यूज करते हो, इस पे भी 12% जीएसटी लगता है, ठीक है। नोटबुक हो गया, नोटबुक पे भी 12% ये डेली यूज में आता है। टूथ पाउडर हो गया, टूथपेस्ट भी बोल सकते हो, उस पर भी 12%। घी हो गया, घी पे भी 12% है। ये Rate of GST बता रहे हैं, ठीक है। और ये जो Rate of GST है वो फर्दर दो पार्ट में डिवाइड होता है, पता है ना। हाँ, वो अभी मैं फिर से नहीं रिपीट करूंगी। सॉसेस हो गया, सॉसेस पे 12% लगता है। टी हो गया, टी पे 5% है जी, ये तो चार्ट में भी देखा था। कॉफी में भी 5% है, चार्ट में देख लो आप लोग। ग्राफ बुक में 12% है, परफ्यूम्स जो है उस पर 28% है, ठीक है। तो ये रेगुलर हम लोग यूज करते हैं। ये है हमारे 10 आइटम्स या 10 थिंग्स जो हम डेली यूज करते हैं और इनका जो Rate of GST है वो हमने फिल कर दिया। आ जाते हैं एक्टिविटी नंबर 2। एक्टिविटी 2 नंबर क्या है, make a list of 10 services. अभी हमको 10 सर्विसेज का लिस्ट बनाना है एंड उनका जीएसटी रेट लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे बस आप लिख दो, जैसे रेलवे बुकिंग जो होती है उसका जो Rate of GST है वो है 5%। कुरियर सर्विसेज, जैसे कि आप चार्ट में देख लो, ये जो पीछे चार्ट है ना, इस पे भी देखो, इस, इस इधर से ही आप ढूंढ के लिख दो ना, चार्ट कंप्लीट कर दो। यहाँ पे देखो सर्विसेज है बहुत सारी, जैसे कि रेलवे ट्रांसपोर्ट सर्विस हो गया, बस ट्रांसपोर्ट सर्विस हो गया, टैक्सी सर्विस हो गया, तो ये सब उधर लिख दो ना, और उनका Rate of GST, ये देखो यहाँ पे Rate of GST लिखा हुआ है, ओके। जैसे कि यहाँ पे नेक्स्ट क्या हो जाएगा, गेस्ट हाउस हो गया, इस पे कितना लगता है, 12% लगता है। यहाँ पे आप उठा लो कुछ भी, कुरियर सर्विस हो गया, इस पे कितना लगेगा, 18% लगेगा। ये सारे सर्विसेज है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने सब कुछ लिखा हुआ है। रेंटल कैब हो गया, अगर हम कोई कैब बुक कर रहे हैं तो उस पर कितना जीएसटी लगता है, 5%, ठीक है। ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं ना हमको, हमको कैब में इधर से उधर लेके जा रहे हैं, सर्विसेज मिल रही है हमको। फिर एयर ट्रैवल हो गया, एयर ट्रैवल तो यहाँ पे 5% लिखा है। अम्यूजमेंट पार्क हो गया, उस पर 28%। ये सब आप लोग वो चार्ट है ना उधर से देख के लिख सकते हो, या ये अभी कॉपी कर लो, आपको आ जाएगा। 5 स्टार होटल तो पता ही है कि ये हाईली रेटेड में जाएगा, that is 28%। Water park जो है वो भी हाईली रेटेड में जाएगा, that is 28%। समझ में आ गया? ओके, इसको कंप्लीट कर देना। एंड थर्ड एक्टिविटी तो वही है हमारा। थर्ड एक्टिविटी क्या बोला है, complete the given table by writing, by writing remaining SAC and HSN codes with rates and add some more item in the list. तो यहाँ पे देखो, पहले मुझे आप बताओ कि सैक क्या होता है और एचएसएन क्या होता है। सैक मतलब क्या, सैक का फुल फॉर्म है service accounting code, very good. ये जो कोड है वो किसको मिलता है, ये सारे सर्विसेज को मिलता है, यानी कि जो सर्विसेज है उनको एक यूनिक कोड से डिफाइन किया गया है एंड उसको बोलते हैं सैक। और एचएसएन क्या है, एचएसएन का फुल फॉर्म है harmonise system of nomenclature, very good. और ये जो कोड है वो किसको दिया गया है, गुड्स को दिया गया है। अलग अलग गुड्स को अलग अलग कोड से डिफाइन किया गया है, उसी कोड्स को बोलते हैं एचएसएन कोड, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास देखो ये जो है, यहाँ पे ये जो कॉलम है इसमें सर्विसेज लिखे हैं, तो सर्विसेज का क्या होगा, सैक होगा, तो यहाँ पे सैक लिखना है और इनका Rate of GST क्या है वो लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये पार्टीशन है, पार्टीशन है, इस तरफ अगर आप देखोगे, देखो इस तरफ और इस तरफ दो पार्ट है। अब इस तरफ देखो यहाँ पे सारे गुड्स है, ये नीचे पूरे गुड्स है, और इनका क्या होगा, एचएसएन कोड होगा और यहाँ पे उनका Rate of GST होगा। तो ये, ये पूरा आपको फिल करना है। तो अभी आप बोलोगे कि हमको क्या पता कि इनका सैक क्या है या इनका एचएसएन कोड क्या है, तो गूगल से सर्च मार लो थोड़ा सा, क्योंकि ये आपको याद नहीं करना है। Don't worry, मैं यहाँ पे लिख के दे देती हूँ। ये जो सैक है या ये जो एचएसएन है, ये जो कोड्स है वो आपको बिल्कुल भी याद नहीं करने, ये बस एक थोड़ी सी एक्टिविटी है, आप फिल कर लो ताकि थोड़ा सा नॉलेज मिल जाए बस, ठीक है। तो ये फिल कर लेना। अब आ जाते हैं, खत्म करते हैं आज का लेक्चर। तो खत्म करने के लिए मैं फटाक से एक बार आपको अच्छे से पूरा समझा देती हूँ कि आज के लेक्चर में हमने क्या क्या किया है, ठीक है। ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट हमको क्या बोल रहा है कि याद रखना कि जो जीएसटी है ना उसके दो कंपोनेंट है। फिर से मैं वही बता रही हूँ, जीएसटी के दो कंपोनेंट है, that is CGST and SGST, ठीक है। इसको याद रखना। सीजीएसटी का फुल फॉर्म क्या है, central goods and service tax. ये जो टैक्स है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है। सीजीएसटी सॉरी एसजीएसटी का जो फुल फॉर्म है that is state goods and service tax, ये जाता है स्टेट गवर्नमेंट को, ठीक है। नेक्स्ट हमने देखा था जीएसटी आईएन, ये पहले ही देखा था लेकिन इसका फुल फॉर्म मैंने यहाँ पे लिख दिया है। जीएसटी आईएन जो है that is goods and service tax identification number, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे जो बिल होता है ना, बिल के ऊपर क्या क्या मिलेगा आपको। बिल के ऊपर क्या होगा, शॉप का एड्रेस होगा, शॉप का एड्रेस होगा, शॉप का नंबर होगा, शॉप का नेम होगा, एंड उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, स्टेट होगा। स्टेट भी लिखा हुआ होगा, अगर आपने देखा नहीं होगा तो मैंने शायद बताया नहीं है, बट स्टेट, स्टेट भी लिखा हुआ होता है कि वो जो, वो जो शॉप है वो कौन से स्टेट में है, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा है पुणे वगैरह, देखो पूरा एड्रेस होगा ना, एड्रेस में अभी स्टेट वगैरह तो बताते ही हो ना यार, ये तो बताने की जरूरत नहीं है, लेटर राइटिंग तो सीखा ही होगा आपने, ठीक है। तो स्टेट वगैरह होगा, डेट होगा जिसको हम लोग बोलते हैं इनवॉइस डेट, और इनवॉइस नंबर मतलब बिल नंबर, ये, ये कौन सा नंबर है, बिल नंबर है, और मोबाइल नंबर जैसे कि मैंने बताया था, और ईमेल आईडी होता है, ठीक है। तो ये सब होता है Tax Invoice यानी कि बिल के ऊपर। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सारे जो गुड्स है उनको क्लासिफाई किया गया है एक कोड से और उसको बोलते हैं एचएसएन कोड। वैसे ही जो हमारे सारे सर्विसेज है उनको भी क्लासिफाई किया गया है एक कोड से जिसको बोलते हैं सैक। इसका फुल फॉर्म याद कर लो, मैं नहीं बताने वाली अभी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा गया है कि in the tax invoice for goods there is HSN code and while in service invoice there is SAC. मतलब वही ना कि अगर गुड का बिल होगा, गुड का अगर बिल होगा तो उस पे एचएसएन कोड होगा, सर्विस का अगर बिल होगा तो उस पे सैक होगा, यानी कि सैक वाला कोड होगा, ये बताया गया है। उसके बाद यहाँ पे देखो नेक्स्ट क्या लिखा है, rate of GST are different for different product, यानी कि अलग-अलग गुड्स अलग-अलग सर्विसेज के लिए अलग-अलग रेट्स डिफाइन किए गए हैं, और ये जो डिफाइन, ये जो रेट्स है वो ऑलरेडी फिक्स्ड होते हैं, और ये किसने फिक्स्ड किए हैं, गवर्नमेंट ने फिक्स किए हैं, ठीक है। तो Rate of GST क्या क्या है, एक है जीरो परसेंट जिसको बोलते हैं लो, अ, मतलब कि जीरो परसेंट वाले, मतलब जीरो परसेंट वाले, अ, जीरो परसेंट वाले जो गुड्स एंड सर्विसेज है उसको बोलते हैं zero rated goods and services. Five percent वाले जो होते हैं गुड्स एंड सर्विसेज वो होते हैं लो रेटेड वाले। ट्वेल्व परसेंट और एटीन परसेंट वाले जो होते हैं वो होते हैं स्टैंडर्ड रेटेड, और ट्वेंटी एट परसेंट वाले होते हैं हमारे highly rated goods and services. ठीक है, तो आई होप आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करेंगे ताकि और आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। ठीक है, अगर आपको थोड़ा बहुत नहीं समझाना तो इट्स ओके, क्योंकि देखो वन गो में नहीं समझा दैट्स ओके। हम जब प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे ना तो आपके डाउट्स थोड़े थोड़े क्लियर होने स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आपका शुक्रिया, thank you for watching this video. बस एक बात आपको बताना चाहती हूँ कि क्या हो गया यार, रुको, बात बताना था मुझे। हाँ, तो मैं एक बात बताना चाहती हूँ कि अगर आपने Telegram group ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram group ज्वाइन कर लेना, वहां पे मैं आपको सारे स्टडी मटेरियल्स देती हूँ। ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का। और अगर आपको जो डेसिमल पॉइंट्स जो है, डेसिमल पॉइंट वाले अगर नंबर को ऐड मल्टीप्लाई करना नहीं आता है या डेसिमल पॉइंट कैसे शिफ्ट वगैरह होता है वो नहीं आता है, तो वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है, bye, take care and subscribe कर लेना चैनल को, लाइक करके जाना यार। Bye and take care.